नमस्कार दोस्तों, देखिए हम एक नया फॉल्ट लेके आए हैं। यहाँ पे वाइट स्क्रीन दिख रही है, देखिए वाइट पिक्चर आ रही है, कोई भी कलर नहीं इसमें आ रहा है देखिए। और यहाँ पे नीले कलर में आपको धब्बे भी दिख रहे होंगे। देखिए यहाँ पे ये कहाँ से फॉल्ट आ रहा है, चलिए आपको बताते हैं बारी बारी से। हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। देखिए हमने टीवी को खोल लिया है, यहाँ पे सभी वोल्टेज चेक करेंगे कितना कितना वोल्टेज आ रहा है, क्योंकि ये फॉल्ट वोल्टेज की कमी के कारण ही आ रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चेक करेंगे, यहाँ पे 111 वोल्टेज आ रहा है, सही है। आगे देखेंगे, यहाँ पे देखिए तेज़ वोल्टेज आ रहा है, ये वाइट कलर इसी के लिए जाता है, ये भी सही है। यहाँ पे 12 वोल्ट की सप्लाई, ये देखिए ये रेगुलेटर सेक्शन को जाता है ये। और यहाँ पे साउंड सेक्शन के लिए 17 वोल्ट की सप्लाई है, यहाँ पे भी वोल्टेज सही है, यहाँ पे वोल्टेज सही है। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे ई एस टी में जो 180 वोल्टेज की सप्लाई निकलती है, यहाँ पे चेक करेंगे। यहाँ पे देखिए 110 वोल्टेज दिखा रहा है। यहाँ पे एक डायोड लगा है, डायोड के आगे देखिए यहाँ पे भी 110 वोल्टेज की सप्लाई दिखा रहा है। यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चेक करते हैं, यहाँ पे भी देखिए 110 वोल्टेज की सप्लाई आ रही है। यहाँ पे 180 वोल्टेज की सप्लाई आना चाहिए, यहाँ पे 110 वोल्टेज की सप्लाई आ रही है। इसी की वजह से हमारी पिक्चर वाइट दिख रही है, क्योंकि जब तक 180 के आसपास सप्लाई नहीं जाएगी यहाँ पे तो हमारा कलर ही नहीं बनेगा। यहाँ पे देखिए बेस बोर्ड में यहाँ पे सप्लाई आती है, ये 180 वोल्टेज की सप्लाई यहाँ पे आती है। देखिए यहाँ पे चेक करते हैं, देखिए यहाँ पे 110 वोल्टेज दिखा रहा है। जब तक यहाँ पे 180 वोल्टेज की सप्लाई नहीं पहुँचेगी तब तक हमारा कलर ही नहीं बनेगा। चलिए इसको देखते हैं क्या दिक्कत हो सकती है। हो सकता है डायोड ख़राब भी हो सकता है। यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा होता है 250 वोल्ट का, उसको भी चेक करेंगे। देखिए ये कैपेसिटर है, पहले इसको चेंज करके देखेंगे, क्योंकि ये सप्लाई को फिल्टर के लिए लगाया जाता है। अगर ये सही से काम नहीं करेगा तो यहाँ पे हमारी सप्लाई सही से नहीं बनेगी। इसको हम चेंज करके देखेंगे।
ये ढाई सौ वोल्ट का लगा होता है ये। चार दशमलव सात यू एफ़ का है ये। देखिए यहाँ पे ये फूल चुका है, देखिए। देखिए यहाँ पे ये फूल गया है, इसकी वजह से सप्लाई सही से नहीं बन रही है। देखिए ये चार दशमलव सात यू एफ़ ढाई सौ वोल्ट का है ये। इसकी जगह पे हम दूसरा कैपेसिटर लगाएंगे। देखिए ये भी चार दशमलव सात यू एफ़ ढाई सौ वोल्ट का है ये। हम यहाँ पे लगाएंगे। देख लें, उल्टा सीधा मत लगा दें क्योंकि इसमें प्लस माइनस होता है। अगर उल्टा लग जाएगा तो ये फट जाएगा। ये माइनस वाला ग्राउंड की तरफ होता है, जो माइनस की पट्टी एक सफ़ेद पट्टी बनी होती है, ये माइनस की तरफ होता है ये। और जो 180 वोल्ट आता है वो प्लस की तरफ होता है। ध्यान करके लगाएं, इसको उल्टा मत लगाएं। इसको हम यहाँ पे अच्छे से सोल्डिंग कर देंगे, इसको साफ़ कर देंगे। यहाँ पे अच्छे से इसको साफ़ करके सप्लाई दे के चेक करेंगे यहाँ पे वोल्टेज हमारा सही हुआ कि नहीं हुआ। यहाँ पे हम सप्लाई देंगे टीवी में, यहाँ पे चेक करेंगे। देखिए एक प्रोब को हमने ग्राउंड किया हुआ है, ग्राउंड से कनेक्ट किया हुआ है। यहाँ पे हम टीवी को सप्लाई देंगे। देखिए दिखाते हैं यहाँ पे कितनी सप्लाई बन रही है। देखिए यहाँ पे पहले 110 वोल्ट आ रहा था, अब यहाँ पे देखिए एक सौ बयासी, एक सौ अस्सी वोल्ट के आसपास देखिए आ गया। हमारा कैपेसिटर ख़राब था, इसकी वजह से यहाँ पे सप्लाई नहीं बन रही थी। यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी देखिए एक सौ बयासी के आसपास सप्लाई आ चुकी है। देखिए पहले यहाँ पे 110 वोल्ट सप्लाई आ रही थी, इसकी वजह से कलर नहीं बन रहा था। अब यहाँ पे 180 वोल्ट सप्लाई आ गई है, तब हमारा कलर भी आ गया है। देखिए यहाँ पे कैपेसिटर ख़राब था, इसकी वजह से हमारा कलर नहीं बन रहा था। यहाँ पे चेक करते हैं, देखिए यहाँ पे 111 वोल्ट है, यहाँ पे यहाँ पे भी 23 वोल्ट है जो वर्टिकल के लिए जाती है सप्लाई। ये 12 वोल्ट है, ये 17 वोल्ट है। यहाँ पे सप्लाई सही है, यहीं पे दिक्कत थी, यहाँ पे 180 नहीं बन रहा था ये। अब देखिए यहाँ पे 180 आ गया, बेस बोर्ड में भी एक सौ अस्सी बयासी के आसपास आ गया है। आगे दिखाते हैं आपको पिक्चर किस तरह से आ रही है।
किसी भी टीवी में हो, अगर यहाँ पे सप्लाई नहीं बनेगी तो हमारा चित्र वाइट दिखेगा। पूरी अच्छी तरह से चेक कर लें। देखिए आगे दिखाते हैं आपको। देखिए यहाँ पे कलर हमारा आ चुका है। देखिए यहाँ पे कोई कलर नहीं आ रहा था, सिर्फ वाइट दिख रहा था। अब यहाँ पे भी एक फॉल्ट दिख रहा है, ये नीला कलर के देखिए धब्बे दिख रहे हैं नीला कलर के। ये कहाँ से फॉल्ट आ रहा है इसको भी हम बताएंगे। देखिए ये नीला नीला दिख रहा है, ये इसको भी हम रिपेयर करके बताएंगे। इस तरह के आपके टीवी में भी धब्बे आ सकते हैं, हो सकता है ग्रीन कलर में भी हो सकता है, रेड कलर में भी हो सकता है। ये कहाँ से दिक्कत आ रहा है देखिए, इसको हम निकाल के यहाँ पे दिखाते हैं आपको। यहाँ पे एक पीटीसी लगी होती है, जो ये पीटीसी काली काली जो लगी होती है, किसी में दो टांग की होती है, किसी में तीन टांग की होती है। अगर ये सही से काम नहीं करेगी तो हमारा कलर सही से नहीं बनेगा। कहीं पे रेड कलर के धब्बे दिखेंगे, कहीं पे ग्रीन कलर के धब्बे दिखेंगे, इस तरह के कलर के धब्बे दिखेंगे आपको। ये इसकी वजह से दिक्कत होती है। ये पीटीसी सत्रह अठारह ओम्स की होती है। अगर ये सही से काम नहीं करेगी तो ये यहाँ पे हमारा कलर सही से नहीं बनेगा। आप इसको देखिए, हमने इसको निकाल लिया है, इसको मीटर में चेक करेंगे। इसको पहले यहाँ से निकाल लेंगे। आप इसको चेंज ही कर दें, दूसरा नया यहाँ पे लगा दें, क्योंकि इसी की वजह से कलर के धब्बे आते हैं और कलर सही से नहीं बनता है, इसलिए आप इसको चेंज ही कर दें। फिर भी हम चेक करके दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए कोई रीडिंग नहीं शो कर रहा है, जबकि सत्रह अठारह ओम्स दिखाना चाहिए। यहाँ पे बीप की आवाज़ भी आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कोई रीडिंग नहीं शो कर रहा है। देखिए हम दूसरा यहाँ पे चेक करके दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे सत्रह अठारह ओम्स दिखा रहा है। देखिए बीप की आवाज़ भी आ रही है। देखिए ये हमारी नई है, इसको हम लगाएंगे, फिर आपको दिखाएंगे किस तरह का कलर आता है, धब्बा गया कि नहीं गया, क्योंकि इसी की वजह से दिक्कत होती है। अगर टीवी में कहीं भी कोई धब्बा दिख रहा है रेड कलर का या ग्रीन कलर का, तो आप इसको चेंज कर दें, पिक्चर क्लियर हो जाएगी, कलर भी सही आने लगेगा।
इसको अच्छे से सोल्डिंग कर देंगे। हमारे चैनल पर नए हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। हम हर तरह की वीडियो लाते हैं, हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। जो भी दिक्कत हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। देखिए हमने इसको अच्छे से यहाँ पे सोल्डिंग कर दिया है। अब इसको हम लगा के देखेंगे। यहाँ पे प्लग लगा देंगे। ये पीटीसी के बगल में जो लगा होता है, इसको लगाएंगे। ये वायर भी हम जोड़ेंगे यहाँ पे। चलिए आपको आगे दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे नीला कलर जो दिख रहा था वो हट गया है। देखिए अब कोई भी कलर नहीं दिख रहा है। यहाँ पे पिक्चर लगा के दिखाते हैं। देखिए हमारी पिक्चर भी एकदम क्लियर देखिए आने लगी। देखिए अगर ऐसी दिक्कत आती है तो आप पीटीसी को चेंज कर दें, आपकी पिक्चर एकदम क्लियर आने लगेगी। ये पीटीसी के दिक्कत की वजह से ही ऐसा फॉल्ट देखने को मिलता है। हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। Thanks for watching.